दोस्तों, यदि आप e-SHRAMcard बनवाने के बारे में सोच रहे हैं, यानी ई श्रम पोर्टल पे अपना रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं, तो ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही खास होने वाली है। जैसा कि आप लोगों को पता ही होगा कि जिन लोगों ने 2021 में ई श्रम पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन करा लिया है, उन सभी लोगों के बैंक खाते में एक हज़ार रुपये की पहली किस्त आ चुकी है और अभी दूसरी किस्त आनी बाकी है। और बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जिन लोगों ने अभी तक ई श्रम पोर्टल पे अपना रजिस्ट्रेशन नहीं किया है, यानी e-SHRAMcard नहीं बनवाया है, तो उन लोगों के मन में बहुत सारे डाउट हैं। क्योंकि मेरे पास बहुत सारे कमेंट आते हैं कि जो लोग 2021 में e-SHRAMcard नहीं बनवाए हैं और 2022 में अपना e-SHRAMcard बनवाना चाहते हैं, उन लोगों के बैंक खाते में ये एक हज़ार रुपये आएगा या फिर नहीं आएगा। तो मैं आपको बता दूं कि यूपी गवर्नमेंट ने ये अनाउंस किया था कि जो लोग 31 दिसंबर 2021 तक ई श्रम पोर्टल पे अपना रजिस्ट्रेशन करा लेंगे, उन लोगों के बैंक खाते में पाँच पाँच सौ रुपये की चार किस्त भेजी जाएगी। तो जिन लोगों ने 31 दिसंबर 2021 तक ई श्रम पोर्टल पे रजिस्ट्रेशन कराकर अपना e-SHRAMcard बनवा लिया है, उन लोगों के खाते में दो महीने की पाँच पाँच सौ किस्त मिलाकर एक हज़ार रुपया उनके बैंक खाते में आ चुकी है। और अभी बाद में फिर से दो महीने की एक साथ यानी पाँच पाँच सौ रुपये मिलाकर एक हज़ार रुपया उनके बैंक खाते में आएगी। तो जिन लोगों ने 31 दिसंबर 2021 तक अपना e-SHRAMcard नहीं बनवाया है, यानी ई श्रम पोर्टल पे अपना रजिस्ट्रेशन नहीं कराया है, उन लोगों को इसका लाभ नहीं मिल पाएगा, यानी उनके बैंक खाते में ये एक हज़ार रुपया नहीं मिलेंगे। लेकिन इसके अलावा जो लोग 2022 में अपना e-SHRAMcard बनवाएंगे, उनको सरकार की तरफ से आगे आने वाली सभी योजनाओं का लाभ मिलेगा। तो इसलिए यदि आपने अभी तक ई श्रम पोर्टल पे अपना रजिस्ट्रेशन नहीं कराया है, यानी e-SHRAMcard नहीं बनवाया है, तो जल्द से जल्द अपना e-SHRAMcard बनवा लीजिए। e-SHRAMcard अपने मोबाइल से कैसे बनाते हैं, इसके ऊपर मैंने पहले वीडियो बना दिया है। उस वीडियो का लिंक मेरे इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उस वीडियो को देखकर बड़ी आसानी से मात्र पाँच मिनट के अंदर घर बैठे बैठे अपने मोबाइल से ही e-SHRAMcard बनवा सकते हैं और उसे डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो ये जानकारी आप लोगों को कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दें। हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें। तो मिलते हैं इसी प्रकार की एक और ज्ञान वाली वीडियो में। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।